अस्सलाम वालेकुम everyone, I hope all of you are doing well. So इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे जेंडर studies का एक इंपॉर्टेंट और significant topic, that is what is queer theory. इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे उसका इंट्रोडक्शन, कुछ एक्सप्लेनेशन और कुछ थेरिस्ट का point of view on queer theory. So let's start. अगर इंट्रोडक्शन की बात करें तो पता चलता है कि ये जो थ्योरी है ये नाइनटीन नाइन्टीज़ के करीब आई थी और इसने बेसिकली किस चीज़ को फेवर किया था, इसकी जो ज़्यादातर टिल्ट था, सारा का सारा जो बल्कि टिल्ट था वो होमोसेक्सुअल्स की तरफ था। होमोसेक्सुअल्स मीन मतलब एक तरह के, मतलब जिनका जो सेक्स है वो बेसिकली जो उनका जेंडर है या जो सेक्स है वो एक ही हो। अगर औरत है तो औरत ही है, ठीक है। स्पेशली इनका लेस्बियन, एल जी बी टी क्यूज़ वहाँ से इमर्ज हुए, ठीक है। हेट्रोसेक्सुअल क्या है, मेल और फीमेल दो अलग जेंडर्स हैं, ये हेट्रो हैं, ठीक है, मेल और फीमेल का अलग जेंडर होना। लेकिन होमोसेक्सुअल का मतलब ये कि सेंस ऑफ अट्रैक्शन होना दो सेम जेंडर्स का, ठीक है। अ, जैसे कि अगर फीमेल है तो उसको फीमेल के साथ सेंस ऑफ अट्रैक्शन हो रही है, ठीक है। एल जी बी टी क्यूज़ है उनकी, ट्रांस है उनके अलग है, ठीक है। तो इनके लिए इस थ्योरी बनाई गई बेसिकली उस टाइम पर नाइनटीन नाइन्टीज़ के करीब एड्स का जो था वो इशू बहुत उजागर हो गया और उस वक्त उनके लिए जो एड्स था वो बेसिकली होमोसेक्सुअल्स की वजह से बहुत ज़्यादा जो होमोसेक्सुअल्स थे वो मरने लग गए नाइनटीन नाइन्टीज़ के करीब। तो बेसिकली ये थ्योरी इमर्ज हुई, बहुत सारे थ्योरीज ने कहा कि सब लोग हेट्रोसेक्सुअल्स के लिए आवाज़ उठाते हैं लेकिन होमोसेक्सुअल्स के लिए कोई भी आवाज़ नहीं उठाता, जो कि स्पेशली ट्रांस हैं, जो एल जी बी टी क्यूज़ हैं, ठीक है, और डिफरेंट जो लेस्बियंस हैं उनके लिए कोई भी आवाज़ नहीं उठाता और वो काफ़ी उनके लिए कोई आ, वो बीमार रह, रहने लगे और ऐसा ऐसा वो ख़त्म होते जा रहे थे। तो ये थ्योरी इमर्ज हो गई। इसके अंदर उन्होंने बताया कि हेजीमनी कैसे क्रिएट हो रही है, जो हेट्रोसेक्सुअल हैं, दो अलग जेंडर के लोग हैं, ठीक है, उन्होंने हेजीमनी क्रिएट की हुई है, आ, एक अपनी सुपीरियॉरिटी क्रिएट की हुई है। उससे क्या हो रहा है कि होमोसेक्सुअल्स की जो लाइफ है वो थ्रेट के अंदर है। So let's move towards the key concept in this theory. सबसे पहला कॉन्सेप्ट ये था कि सेक्स जो है वो बेसिकली फ्लूइड लाइक कॉन्सेप्ट है, जिस तरह जेंडर है। इसका मतलब ये कि जिस तरह जेंडर हम कहते हैं कि at the time of birth जो सेक्स होता है वो बायोलॉजिकल होता है, मतलब जो अब बायो होती है या हमारे पास जो कुदरत होती है, नेचर होती है, वो बताती है कि आपका क्या सेक्स है। जैसे ही डॉक्टर्स आकर बाहर बताते हैं कि आपको आ, ये गर्ल है या बॉय है, तो ये सोसाइटी इमर्ज कर देती है कि इसके जेनिटेलिया ऐसे होंगे तो ये गर्ल होगी, ठीक है, उसको ये चीज़ें पसंद होनी चाहिए। सोसाइटी ये इमर्ज कंस्ट्रक्ट करती है जेंडर को, लेकिन सेक्स जो होता है वो नेचुरल होता है, ठीक है, according to that general concept. लेकिन अकॉर्डिंग टू ये queer theory, queer theory कहते हैं कि जिस तरह जेंडर सोशली कंस्ट्रक्ट है कि सोसाइटी बना देती है उसको, सेक्स भी सोशली कंस्ट्रक्ट है, ठीक है। आ, हम जो कहते हैं कि भाई आ, ये मेल है या फीमेल है या ये लेस्बियन है या ये ये है, तो ये सारे जो है सोसाइटी ने, माशरे ने ये कॉन्सेप्ट बनाए हुए हैं, ठीक है। ये भी चेंज हो सकता है, कोई बंदा जो पैदा मेल हुआ था वो आफ्टर टेन ईयर्स के बाद फीमेल भी हो सकता है, ठीक है, तो इसमें कोई ममानियत नहीं है अकॉर्डिंग टू queer theory, ठीक है। सेकंड कॉन्सेप्ट ये था कि So second point is see the world through different lens, specially in terms of gender and sex. तो बेसिकली इस थ्योरी ने लोगों की आइज़ को इस तरह से खोल दिया कि आपने जेंडर और सेक्स को एक नए तरह से, नए डायमेंशन से देखना है। ये नहीं है कि जो आप देख रहे हैं सिर्फ वही है, there is something reality beyond the lens, ठीक है। कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं जो नज़र नहीं आ रही हैं, ठीक है। अपीयरेंस वर्सेस रियलिटी का कॉन्सेप्ट दे दिया उन्होंने और कहा कि जो चीज़ आपको दिखाई दे रही है ज़रूरी नहीं है कि वो ही रियलिटी हो, ठीक है। Minority always got suppressed by majority. तो बेसिकली यहाँ माइनॉरिटीज़ कौन है, जो कि बेसिकली होमोसेक्सुअल्स हैं, जबकि मेजॉरिटी कौन है, जो कि बेसिकली हेट्रोसेक्सुअल्स हैं। तो माइनॉरिटीज़ जो हैं वो मेजॉरिटी उनको सप्रेस कर रही है, उनको ऑप्रेस कर रही है, क्योंकि उनको राइट्स नहीं मिल रहे उनके। इस थ्योरी ने इस बारे में भी बात की। Third, fourth point in this theory is heterosexuals are creating dominance over homosexuals. Dominance create कर रहे हैं और डिफरेंट जो इंस्टीट्यूट्स हैं, डिफरेंट जो शोबे हैं, उसके अंदर सिर्फ हेट्रोसेक्सुअल्स ही हैं और होमोसेक्सुअल को आगे नहीं आने दे रहे हैं, ठीक है। और फ्रीडम और लिबर्टी की बात हुई कि उनको queer theory के अकॉर्डिंग उन्होंने कहा कि होमोसेक्सुअल्स को भी आज़ादी होनी चाहिए कि वो आराम से घूम फिर सके, जिस तरह हेट्रोसेक्सुअल्स हैं हर जगह जा सकते हैं, आ जा सकते हैं, उनको कोई जज नहीं करता, नॉन जजमेंटल हैं सब उनके लिए, लेकिन for homosexual everybody is judgmental. तो उनकी फ्रीडम और लिबर्टी को कर्टेल नहीं करना चाहिए, बल्कि उनको राइट्स प्रोवाइड करने चाहिए। अब मेजर थियरिस्ट की अगर बात की जाए तो पहला जो मेजर थियरिस्ट है वो माइकल फो, मिशेल फोकॉल्ट है, या माइकल फूको है जिनको कहते हैं। He wrote the book on history of sexuality. इसके अंदर उन्होंने बताया कि जितने भी हेजिमनी है क्रिएट की गई है हेट्रोसेक्सुअल्स की तरफ से, जो एक डोमिनेंस क्रिएट की है हेट्रोसेक्सुअल ने, वो हर एक शोबे के अंदर कर दी है, सिर्फ एक शोबे के अंदर नहीं है, जिस तरह बायोलॉजिकल फैक्टर के अंदर नहीं है, बल्कि सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल हर इंस्टीट्यूशन के अंदर हेट्रोसेक्सुअल्स ने अपनी हेजिमनी क्रिएट की हुई है, जिसकी वजह से सप्रेशन हो रही है होमोसेक्सुअल्स की। अब ये जितने भी शोबे हैं इसके अंदर सिर्फ हेट्रोसेक्सुअल्स जो हैं वो काम कर रहे हैं, होमोसेक्सुअल्स को आगे नहीं आने दिया जाता, जिसकी वजह से उनकी जो पर्सनैलिटी है वो सप्रेस हो जाती है। सेकंड हमारे पास जो थियरिस्ट हैं वो हैं जूडिथ बटलर। इन्होंने लिखी थी जेंडर ट्रबल अपनी बुक, जिसके अंदर उन्होंने बताया था कि अदर का कॉन्सेप्ट दिया था कि कैसे फीमेल जो है वो एक अदर कंसिडर की जाती है। अगर हम लोग बात करें एक आम नॉर्मल सोसाइटी में, पेट्रियार्कल सोसाइटी में, उसमें फ़ीमेल को एक अदर कंसिडर किया जाता है, उसको एक किस्म का वो समझा जाता है कि वो है, जो है वो उसकी हेजिमनी नहीं है, ठीक है, और वो जो है वो सप्रेस्ड है। जबकि अगर बात की जाए इन तीन जो है जो जेंडर्स हैं, ठीक है, L G B T Qs, trans हो गए, तो इनके अंदर बेसिकली होमोसेक्सुअल्स को अदर समझा जाता है, ठीक है। अगर हम लोग बात करें हेट्रोसेक्सुअल वर्ल्ड के अंदर तो होमोसेक्सुअल जो है वो अदर है, उनको कोई राइट्स नहीं मिलते, उनको सप्रेस किया जाता है, उनको ऑप्रेस किया जाता है। तो उन्होंने कहा था कि ये जेंडर ट्रबल है, बेसिकली जो होमोसेक्सुअल्स हैं उनको अदर के नाम से उन्होंने डिनोट किया था अपनी सोसाइटी के अंदर, कि सोसाइटी के अंदर उनकी कोई जगह नहीं होती और वो एक अदर के तौर पर काम कर रहे होते हैं, ठीक है। और बाकी जो हेजिमनी है, जो डोमिनेंस है और जितने भी चीज़ें इंजॉय कर रहे हैं वो हेट्रोसेक्सुअल हैं जो इंजॉय कर रहे हैं। सो इसके बाद उन्होंने कॉन्सेप्ट दिया था इम्प्लीकेशन ऑफ queer theory का कि इम्प्लीकेशंस क्या होती हैं। अब हम इसके अंदर पढ़ देंगे कि हमारे पास क्या इम्पैक्ट पड़े queer theory के। इम्पैक्ट ये पड़े कि सारा का सारा जो पर्सपेक्टिव बना हुआ था पहले, एक नोशन था, एक बहुत आइडिया आइडियाज जो क्रिएट हुए हुए थे वो सब चेंज हो गए, पर्सपेक्टिव बदल गया, आइडियाज़, नॉर्म्स, वैल्यूज़ बदल गए कि जेंडर क्या होता है, सेक्स क्या होता है, अब सब कुछ बदल गया। और उन्होंने क्या एक पर्सपेक्टिव बना दिया कि होमोसेक्सुअल्स एक जिनकी कोई वैल्यू नहीं थी उसके लिए उन्होंने आवाज़ उठाई, ठीक है। इससे क्या हुआ, उनको राइट्स मिले होमोसेक्सुअल्स को। तो इनके इम्पैक्ट्स queer theory के यही थे कि उनको राइट्स मिले, थर्ड नेशन के बारे में भी किसी ने सोचा, थर्ड जो सेक्स है उसके बारे में भी सोचा कि वो होमोसेक्सुअल्स है, ठीक है, मेल और फीमेल से आगे बढ़कर भी कोई जो है वो जेंडर और सेक्स है, और पर्सपेक्टिव जो थे लोगों के वो बदल दिए उसकी तरफ, जिसकी वजह से उनको काफ़ी हद तक इस थियरी के बाद रिसर्च के अंदर भी आ, लिखा गया और उनको राइट्स के जो हैं वो भी प्रोवाइड किए गए। So that's all from my side. If you have any queries, you can ask me in the comment section, and if you want to add anything in this um, you know lecture, you can uh, surely add in the comment section as well. So please like, subscribe and share my channel. Thank you so much for watching.